हेलो दोस्तों, आज मैं आपको साबूदाने का पापड़ बनाना बताऊंगी बिना भाप के, बहुत आसान तरीके से और बिल्कुल बाजार जैसा बनकर तैयार होगा। और एक एक दाना ये देखिए बहुत आसानी से एक एक दाना दिख रहा है और बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी sabudana लिया है और ये मीडियम साइज का sabudana है और इसमें हम उतना ही पानी डालेंगे जिससे ये पूरा बराबर से, उम, साबूदाने के ऊपर तक आ जाए। यानी कि हमने दो क-, एक कटोरी, अ, साबूदाने में दो कटोरी पानी डाला है। ये देखिए sabudana अच्छे से फूल गया है और अब मैंने कढ़ाई में पानी गर्म कर लिया है और इसमें हम sabudana डाल देंगे। Sabudana डालकर इसको थोड़ी देर पका लेंगे और ध्यान रखेंगे गैस का फ्लेम लो रहे और मोटे तली का बर्तन ले। यहाँ पे मैंने कढ़ाई इसीलिए यूज़ किया है कि ये मोटे तली का है और भगोना ले तो मोटे तली का ही ले और इसको ढककर थोड़ी देर लो फ्लेम पर पका लेंगे। ये देखिए अच्छे से पक गया है ये और हमें अब इतना ही पकाना है और हम, हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको थोड़ी देर ढककर रख देंगे। अब हम एक, उम, प्लास्टिक की सीट लेंगे और इस पे ऑयल डालकर चारों तरफ फैला लेंगे और इस पे हम चूड़ियाँ ऐसे रख देंगे और इस तरह से हम सभी चूड़ियाँ ऐसे रख देंगे। अगर कम चूड़ी है तब भी आप बना सकते हैं। और इसमें हम एक एक चम्मच इसमें डालेंगे। आ, इत-, बहुत ज़्यादा हमें नहीं भरना है, बस एक एक चम्मच छोटे चम्मच से डालना है ताकि एक एक दाना बराबर से इसमें फिट हो जाए। तो इस तरह से हमें, अ, बस एक एक दाना जैसे बराबर बराबर से फैल जाए उतना ही फैलाना है। और, अ, जैसे आप भाप पर बनाते हैं या प्लेट पर बनाते हैं तो वो निकलता नहीं है और, अ, चिपक जाता है उसमें। अगर इस तरह से आप चूड़ी पर बनाएंगे तो एक तो एक बराबर बनेगा सभी, और इस तरह से चूड़ियाँ थोड़ी देर बाद हटाते जाइए और फिर दूसरा बनाते जाइए और ये एकदम एक एक दाना खिला खिला बनेगा और बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। ऑयल भी इसमें एब्जॉर्ब नहीं करता है। और दो दिन तक इसको मैंने धूप में सुखा लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया दानेदार दिख रहा है। ये देखिए बहुत अच्छा हुआ है। और अब हम तेल गरम करेंगे और तेल को बहुत ज़्यादा गरम करना होता है साबूदाने को पापड़ तलने के लिए। और इसको मैंने हाई फ्लेम पर तेल गरम कर लिया है, उसके बाद थोड़ा सा मीडियम कर दिया है। और इस तरह से साबूदाने का पापड़ एक एक दाना खिल जा रहा है और अपने साइज़ से डबल हो जाता है। तो इस तरह से हम सारे sabudana ke papad तल लेंगे और बहुत ही बढ़िया लगता है। ये ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। आप खुद बनाकर देखिएगा, तल कर देखिएगा कि ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करेगा और एक एक दाना अलग-अलग होने लगेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा, एक एक दाना खिला हुआ है। तो इस तरह से आप sabudana ka papad ज़रूर बनाएं और कमेंट्स में भी बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अपने दोस्तों मित्रों के पास भी शेयर करें तथा अगर वीडियो आपको पसंद आए।